किसी को मारा तो पोलिस डोबड़ेगा पोलिस वाले कोई मारा तो तुमारे जैसा डोग डोबड़ेगा तेरी मर्ग मिल गया रिस्टाइब कितने भव्य तरीके से बनाई जो रही है केज इफ चाप्टर टू क्या तै किया गया है फिल्म का बजट फिल्म को आखिर किन किन जगहों पर फिल्म आया गया है निमस्कार दोस्तों मैं हूं पंखुरी और स्वागत करती हूं आप सब का बॉली ग्रैट स्टूडियोज में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे के जिफ चाप्टर टू की भव्य मेकिंग के बारे में जानेंगे कि कितना बजट उल्टा रही है टीम इसकी मेकिंग में और कौन-कौन सी है वो जगहें जहां पर फिल्म के विभिन हिस्सों को फिल्म आया गया है दोस्तों के जिफ चाप्टर टू का हाइप इतना बढ़ गया है कि एक दिन भी हम इस मुवी से रिलेटेड कोई खबर ना सुने तो रह ही नहीं सकते जिस दिन कोई खबर ना मिले तो लगता है उस दिन में कोई काम अधूरा रह गया और सोचिए जिस फिल्म में रिलीज से पहले ही इतना तहल का मचा रखा है वो रिलीज के बाद क्या कमाल दिखाएगी मुझे तो सच में लगता है कि केजिफ चाप्टर टू के रिलीज के दिन पक्का नैशनल हॉलिडे होने वाला है शुरुआत करते हैं और नज़र डालते हैं इस फिल्म के बजट पे तो आपको बता दूँ कि इस फिल्म का बजट केजिफ चाप्टर वन की तुलना में 20 करोड जादा है जी हाँ दोस्तों केजिफ चाप्टर वन बनी थी 80 करोड की लागत से और इतनी सूपर हिट रही थी तो दूसरे पार्ट को तो इससे बहतरीन बना रही था और इसमें बजट भी तो फिर जादा ही लगता ना तो केजिफ चाप्टर टू का बजट रखा गया है 100 करोड यह फिल्म करनट फिल्म इंडेस्ट्री की हाइस्ट बजट फिल्म है अभी तक की आप इस फिल्म की भविता का अंदाजा लगा सकते हैं जब मैं आपको बताओंगी कि फिल्म की शूटिंग कहां कहां पर की जा रही है लेकिन सबसे पहले आपको बताओं कि केजिफ चाप्टर वन के रूलीज से पहले ही केजिफ चाप्टर टू की 20% शूटिंग पूरी कर ली गई थी और फिल्म की इनिशल शूटिंग बैंगलॉर में की गई थी उसके बाद टीम पहुंची माईसोर और यश और रवीना टंडर ने माईसोर में ही टीम को जॉइन किया शूटिंग हुई ललीता महल पैलस में उसके दो महीने बाद टीम निकल गई साइनाइड हिल्स के लिए और शूटिंग हुई कोलार गोल फील्स में जिसमें फिल्म का नाम भी रखा गया है फिर कुछ दिनों बाद वहां से रैप अप करके टीम ने हाइडरबाद में शूटिंग स्टार्ट की जहां उन्हें जॉइन किया संजय दत में एक बिहाइंड दू सीन वीडियो में यश को इन्फोसिस कैंपस मैसोर में भी शूटिंग करते हुए देखा जा सकता है तो आप समझ लीजे कि फिल्म की मेजर लोकेशन्स रही हैं हाइडरबाद, कोलार गोल्फील्स, बैंगलोर और मैसूर इस तरीके से काफी मेहनत कर रही है केजिएफ की पूरी टीम इस फिल्म को ग्राइंड बनाने में आप हमें कमेंट करके बताइए कि आपको आज क्या नया जानने को मिला इस फिल्म से रिलेटर वीडियो पसंद आए तो इससे लाइक और शेयर कीजिए साथ ही बॉली ग्राइड स्टूडियोज को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलेगा धन्यवाद